harhargange, जय मां गंगे। आपका स्वागत है आपके YouTube channel पर और मैं हूं देवभूमि ऋषिकेश उत्तराखंड से Acharyaashish. आपके साथ बात करने वाला हूं कुंभ महापर्व को लेकर के। आप सब जानते हैं कि कुंभ 12 वर्ष में पड़ता है, पूर्ण कुंभ, और 4 स्थानों पर पड़ता है। इसके बारे में आप बहुत सारे दर्शकों को अच्छी तरह से इसके बारे में ज्ञात है कि वो 4 स्थान कौन कौन से जहां पर कुंभ पड़ता है और क्यों पड़ता है। क्योंकि समुद्र मंथन से जब अमृत निकला था तो अमृत का कलश लेकर के आपको कथा बहुत विस्तार से, देवदानों के बीच में जो है ये युद्ध हुआ था अमृत के लिए, और जब अमृत निकला था समुद्र मंथन के बाद, तो अमृत को लेकर के दैत्य लोग जब उन्होंने अमृत का कलश लेकर के जिस समय इसको छुपाने का प्रयास किया था, उस समय अमृत को 4 स्थानों में छुपाया गया था और उन्हीं 4 स्थानों में कुछ अमृत की बूंदें गिर गई थी। इसी कारण वहां पर कुंभ लगता है। वो 4 स्थान कौन कौन से मैं बहुत जल्दी में आपको बताऊंगा और वीडियो छोटी रहे इस पर भी विचार करूंगा, लेकिन जानकारी पूरी मिले ऐसा मेरा पूरा प्रयास रहेगा। तो उन चारों स्थानों में हरिद्वार जहां पर अब कुंभ है यानी 2021 में, प्रयागराज, इलाहाबाद, नासिक और उज्जैन, यह 4 स्थान है जहां पर कुंभ लगता है। अब तो वैसे कहीं भी कुंभ लग जाता है, विषय अलग है, अलग अलग तीर्थों में लोग कह रहे हैं वहां पर कुंभ है, यहाँ पर कुंभ है। खैर मैं उसकी चर्चा नहीं करूंगा, विवाद खड़ा हो जाएगा, कुछ लोग कहेंगे हाँ जी हस्तक्षेप कर रहे हैं। लेकिन हरिद्वार में 2021 में कुंभ है, लेकिन होना 22 में चाहिए था। क्यों? क्योंकि 12 साल बाद होता है। तो पिछला कुंभ कब था? 2010 में। तो इसी हिसाब से अगर हम देखें तो 11 वर्ष में ये कुंभ कैसे पड़ रहा है, क्योंकि इसका सीधा सा नियम है। यहां पर मैं एक श्लोक है, इसको आपको बताने वाला हूं, आप इसको समझें थोड़ा। कुंभ राशि गते जीवे, यानी कुंभ राशि में जीव कहते हैं बृहस्पति को, कुंभ राशि गते जीव यानी जब जो है कुंभ राशि पर बृहस्पति देव संचरण करते हैं, वहां पहुंचते हैं, तो यद दिने मेष गोरवि हरिद्वारे कृतम स्नानम पुनरावृत्ति वर्जनम। उस समय जो है इसका सीधा सा नियम है कि वो लौटकर जब अपने स्थान पर वहां पर पहुंचेंगे तब कुंभ लगेगा। तो वही स्थिति क्या बनने वाली है, संवत 2077 यानी चैत्र कृष्ण नवमी में 5 अप्रैल 2021 को देवग्रह बृहस्पति जो है यहाँ मकर राशि सॉरी कुंभ राशि पर प्रवेश करेंगे। ये समय है। पुनः वो बकरी होकर के वापस भी लौटेंगे, उसका समय है 14 सितंबर 2021 को, फिर लेकिन नवंबर में फिर पुनः उसी राशि पर प्रवेश करेंगे। तो खैर वो ज्योतिष का अलग पक्ष है। अभी मेरा विषय ये था कि वो 2021 में ही क्यों कुंभ लग रहा है। दूसरा, शाही स्नान की जानकारियां और सामान्य स्नान की जानकारियां। लेकिन इससे पहले मैं निवेदन करूंगा कि आप सभी लोग देश विदेश में जहां भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप दूर तक जो है अभी अपने सगे संबंधियों तक इस वीडियो को पहुंचाएं और स्नान के लिए सादर आमंत्रित हरिद्वार में करें, क्योंकि आप भी स्नान करें, औरों को भी स्नान कराएं, इसका पुण्यार्जन लाभ उनको मिले, साथ साथ में आपको उसके स्नान करवाने का लाभ मिले। तो ये प्रयास होना चाहिए। खैर, अब मैं आपको पहले तो शाही स्नान जो है उनकी तिथियां आपको बताता हूं। 11 मार्च को शिवरात्रि का जो स्नान है वो शाही स्नान में रहेगा। 12 अप्रैल सोमवती अमावस्या का और 14 अप्रैल जो है बुधवार 2021 शाही स्नान यह भी रहेगा संक्रांति पुण्यकाल का। और उसके बाद 21 अप्रैल रामनवमी वाला भी जो है, सॉरी 27 अप्रैल चैत्र पूर्णिमा का यह भी शाही स्नान रहेगा। तो ये तो शाही स्नान की चार तिथियां हैं। इसके अलावा जो प्रमुख स्नान है, मुख्य स्नान है, जिनमें सामान्यतः सभी लोग स्नान करते हैं, तो ये स्नान वैसे माघ मकरगत रवि जब होई तीरथ पति आवै सबको ही, मानस की चौपाई है। माघ में जो है इलाहाबाद प्रयागराज में हमेशा कुंभ जो है स्नान माघ का वहां पर होता है, माघ मेला लगता है हमेशा प्रतिवर्ष। तो ये उसी दिन से जो है खासकर ये स्नान आदि की परंपराएं और ये यहाँ पर प्रारंभ हो जाती हैं। ठीक इसी श्रृंखला में हरिद्वार मकर राशि में जब सूर्य प्रवेश करते हैं, यानी मकर संक्रांति, यह पहला स्नान 14 जनवरी को व्यतीत हो चुका है। उसके बाद जो है मौनी अमावस्या का भी स्नान था। अभी हम बात करेंगे फरवरी में, तो अब 16 फरवरी का स्नान है जो आप अभी कर सकते हैं, क्योंकि उस दिन बसंत पंचमी है। उसके बाद 27 फरवरी का माघ पूर्णिमा का स्नान रहेगा। उसके बाद हम बात करें अगर 28 मार्च और 20 मार्च, ये भी दो अच्छे दिन है जिस दिन भी स्नान आप कर सकते हैं। उसके बाद 13 अप्रैल का जो है यह भी स्नान यहाँ पर है। 14 अप्रैल तो फिर शाही स्नान है, 12 भी शाही स्नान में है। और 13 अप्रैल रामनवमी जन्मोत्सव, आप इस दिन भी स्नान कर सकते हैं, यह भी है। और फिर 27 अप्रैल फिर जैसे मैंने पहले कहा शाही स्नान के दिन है। तो ये इसके मुख्य स्नान और शाही स्नान, आप जैसे भी उसको समझिए, दोनों स्नान है। खास कर ये मैंने आपको बता दिया कि इसके पीछे कारण क्या है, कुंभ जो है इसी वर्ष में क्यों पड़ता है। तो प्रिय दर्शकों, ये थी खास जानकारी कुंभ को लेकर के। आप सभी कुंभ में सादर आमंत्रित है, गंगा स्नान कीजिए। हर हर गंगे, जय मां गंगे।